नमस्कार दोस्तों, Apni Post में आपका एक बार फिर से स्वागत है। गुरमीत राम रहीम को 10 साल की सजा सुना दी गई है। ये बताया जा रहा है कि सजा सुनाने के बाद गुरमीत राम रहीम फफक फफक के रोने लगा। गुरमीत राम रहीम का ये कहना था कि मुझे छोड़ दिया जाए, मैंने समाज के लिए बहुत अच्छे कार्य भी किए हैं। लेकिन न्यायालय ने उसकी एक महीना सुनी और उसे 10 साल की सजा सुना दी। इसके बाद सिक्योरिटी को और टाइट कर दिया गया और वहां पर आए कमांडोज ने गुरमीत राम रहीम को जेल के सेल्स में दोबारा भेज दिया। न्यायालय ने एक बार फिर साबित कर दिया कि कोई भी इंसान कानून से बड़ा नहीं है, चाहे वो कितना भी रसूखदार हो। और इससे एक सबक ये भी मिलता है कि गलत काम का नतीजा हमेशा गलत ही होता है। हम आशा करते हैं कि आपको भी यह डिसीजन सही लगा होगा। आपकी इस बारे में क्या राय है हमसे अवश्य शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन हमारी प्रेरणा बढ़ाता है। दोस्तों, बेल बटन को ज़रूर दबाएं क्योंकि इसी से आपको नए नोटिफिकेशंस मिलेंगे। धन्यवाद।